नमस्कार, कैसे हैं आप सब लोग। हम अपने चैनल Classy look पर आप लोगों का स्वागत करते हैं। आज हम आ गए हैं Hair straightening की वीडियो के साथ और आज की वीडियो में हम आप लोगों को बहुत ही सिंपल, बहुत Easy Tareeka शेयर करेंगे। आपके अपने खुद के बालों में आप खुद Hair straightening करेंगे। तो आइए देखते हैं। Hair straightening करने के लिए सबसे पहले तो हमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी है अच्छे ब्रांड का हेयर स्ट्रेटनर हमें लेना है और अपने hair के टाइप के अकॉर्डिंग टेम्परेचर पे उसको रखना है। और वैसे तो नॉर्मल 180, 200, 210 पे आप हेयर स्ट्रेट कर सकते हैं। तो ये मेरे बाल हैं देखिए, और बाल बहुत ज़्यादा करली नहीं है, बस हल्का हल्का बेब है उसमें। तो हम आज सोचे कि आज आप लोगों के लिए एक Hair straightening का वीडियो अपलोड करें, जिससे कि आप लोग खुद के बालों में Hair straightening तो करते ही होंगे, लेकिन अब किस तरह से करेंगे कि बहुत जल्दी कंप्लीट कर लेंगे Hair straightening. तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें ईयर टू ईयर पार्टीशन करना है और बैक साइड के hair को क्लच करके होल्ड कर देना है ताकि वो आपको डिस्टर्ब ना करे। फिर आपको वन साइडेड से hair को स्ट्रेट करना शुरू करना है। तो वन साइड hair में आपको पतला सा सेक्शन लेना है कान के ऊपर, और वहाँ से सेक्शन को लेके और फिर अभी तक आपके hair और सॉरी स्ट्रेटनर हीट हो चुका है। तो अभी आपको स्ट्रेटनर को hair को स्ट्रेटनर में रखना है और प्रेस करते हुए नीचे की तरफ जाना है। और फिर जब एक सेक्शन हो जाता है तो फिर आपको सेकंड सेक्शन लेना है, लेकिन आपको पतले पतले सेक्शन लेना है। आप जितना पतला सेक्शन लेंगे उतना ही अच्छा आपका Straightening होगा और बहुत लंबे समय तक होल्ड भी रहेगा और उसमें शाइनिंग भी बहुत अच्छी आएगी। Hair शाइनिंग भी होंगे और hair Smooth भी होंगे। बस आपको सेक्शन बहुत पतला लेना है, एक एक बाल अच्छे से प्रेस होने चाहिए। तो इस तरह से करके छोटे छोटे सेक्शन बनाते हुए जब हमारा वन साइड का hair स्ट्रेट हो जाएगा, Straightening कंप्लीट हो जाएगी, तो हम सेकंड साइड आ जाएंगे और सेकंड साइड भी हम लोग सेम प्रोसेस से ही Straightening करेंगे। ये वन ईयर के पास जाके पतला सेक्शन बनाएंगे और एक एक करके सारे सेक्शन को प्रेस करेंगे। प्रेस करने के बाद से जब दोनों साइड के हमारे hair स्ट्रेट हो जाते हैं तो फिर हमें बिल्कुल फ्रंट पे आना है, एकदम टॉप एरिया पे आना है जहां हम पार्टीशन करते हैं। तो वहाँ पे हमें अगर हम सीधा सीधा ऐसे मांग निकालते हैं और फिर ऐसे नीचे की तरफ प्रेस कर देते हैं तो हमारे hair थोड़े से चिपकू चिपकू दिखने लगते हैं। तो उसके लिए थोड़ा सा बाउंसी दिखाने के लिए हमें क्या करना है कि टॉप एरिया पे आना है और उसको थोड़ा सा hair लेना है और एकदम ऊपर 90 डिग्री पे होल्ड करना है। होल्ड करने के बाद से आप उसको थोड़े थोड़े hair को लीजिए और एकदम ऐसे 90 डिग्री पे ही ऊपर की तरफ ही आपको प्रेस करना है उसको। तो इस तरह से आप प्रेस करते हैं, उसके बाद जब बाल को आप छोड़ेंगे तो थोड़ा सा बाउंस उसमें आ जाएगा, बाउंसिंग लुक दिखेगा। तो इस तरह से आप कोई भी Straightening कीजिए किसी के भी उस पर hair को, तो आप फ्रंट को थोड़ा सा बाउंसी लुक चाहिए तो फिर आप ऐसे कीजिए, नहीं तो आप आ, मांग निकाल के आप साइड से पार्टीशन करके कर लीजिए। तो अभी हम लोग का फ्रंट का Straightening कंप्लीट हो चुका है। फिर हम बैक साइड जाएंगे और बैक साइड भी हम सेम प्रोसेस से Straightening करेंगे। और इसमें भी हम बैक साइड में देखिए बिल्कुल सीधा सेक्शन बनाएंगे। सेक्शन बनाने के बाद से पतले पतले सेक्शन लेंगे इस तरह से छोटे छोटे पार्ट में, और उसके बाद से उसको भी थोड़ा थोड़ा करके स्ट्रेट कर देंगे। तो स्ट्रेट करते समय आपको कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए, जैसे कि आपको टेम्परेचर का विशेष ध्यान देना चाहिए कि आपके hair टाइप के अकॉर्डिंग ही टेम्परेचर होना चाहिए। उसके बाद से आपको ये भी ध्यान रखना है कि आपके hair बहुत अच्छी तरह से साफ़ होने चाहिए, उसमें गंदगी बिल्कुल नहीं होना चाहिए। तो जब भी आपको हेयर स्ट्रेट करना हो तो आप hair को वॉश कीजिए, 95% तक उसको ड्राई होने दीजिए, उसके बाद से अच्छी तरह से कॉम कीजिए, फिर आप स्ट्रेटनर का यूज़ कीजिए। और जब स्ट्रेट कर रहे हैं आप तो स्ट्रेटनर को बिल्कुल लगातार आपको मूव करना है, प्रेस करना है, एक जगह होल्ड नहीं करना है। कि इसे ध्यान है, किसी कारणवश से अगर आपको एक होल्ड करना पड़ रहा है तो बस एक आध सेकेंड ही होल्ड कीजिए, बहुत ज़्यादा देर तक नहीं होल्ड कीजिए। इससे अगर होल्ड हो गए तो आप के बाल जल सकते हैं। तो ये चीज़ आपको दिमाग में रखना है और स्ट्रेटनर को लगातार मूव करना है। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और मेरे बाल देखिए कि थोड़े से लंबे हो चुके हैं, मेरे हिसाब से हम छोटे बाल रखते हैं तो मेरे बाल मुझे लग रहे हैं कि लंबे हो गए हैं, तो कटिंग करना है तो खुद के हाँ ऊपर आप कैसे कटिंग कर सकते हैं, हो सकता है नेक्स्ट वीडियो हम अपलोड करेंगे। तो लगातार मेरे चैनल पर बने रहिए। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।